जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, यदि आपको भी ऐसा लगता है कि आप भरपूर प्रयत्न कर रहे हैं, पैसे कमाने के लिए हर संभव आप काम कर रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं चूक हो जाती है, किस्मत आपका साथ नहीं दे रही है। आप अपनी तरफ से पूरा योगदान दे रहे हैं, लेकिन आपको किस्मत का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, सहारा नहीं मिल रहा है, जिसके चलते आप पीछे पड़ रहे हैं। तो आपको यह उपाय करना चाहिए जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। इस उपाय के करने से आप जितनी भी मेहनत करेंगे उसका आपको भरपूर फल मिलेगा। आपको ये महसूस होगा कि अभी तक आप जो काम कर रहे थे उसमें जितना आपको पैसा मिलना चाहिए था, जितनी आपकी आमदनी होनी चाहिए थी, जितनी आपकी नामना होनी चाहिए थी, जितनी आपकी प्रसिद्धि होनी चाहिए थी, जितना बड़ा आपका फैलावा होना चाहिए था, उतना यदि नहीं हो रहा है तो इस उपाय के करने के बाद में आप महसूस करेंगे कि आप वो सब कुछ हासिल कर रहे हैं जो आप पहले सोच रहे थे कि मैं काम कर रहा हूँ तो मुझे काम के बदले में ये ये चीज़ें मिलनी चाहिए थी, कि मैंने मेहनत तो पूरी की है लेकिन किस्मत का साथ नहीं मिल रहा है। कुछ लोगों के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अगला बंदा किस्मत का धनी है, किस्मती है, किस्मत लेकर पैदा हुआ है, कि जो भी काम करता है उसमें उसे सफलता मिलती है। तो कुछ प्रारब्ध ऐसे होते हैं लोगों के कि जिनके चलते वो व्यक्ति जिस किसी भी काम में हाथ डालते हैं या जिस किसी भी काम को अपने हाथ में लेते हैं, हर उस काम में उनको सफलता मिलती है। लेकिन यदि मान लीजिए कि आपका प्रारब्ध ऐसा नहीं है तो आप इस जन्म में इसे हासिल कर सकते हैं, इसे पा सकते हैं। कुछ देवी देवताओं की आप पूजा अर्चना करें, यदि नहीं कर सकते हैं तो कोई तंत्र मंत्र टोना टोटका करें, कुछ ऐसी विधि करें कि जिससे माता लक्ष्मी आप पर प्रसन्न हो जाएं। या आप जो कोई भी काम कर रहे हों, जो कुछ भी चाहते हों, उसमें उन देवी देवताओं की आप मदद लें, उनको प्रसन्न करें, उन ग्रहों को आप मजबूत करें जो आपको इच्छित फल प्रदान करें। तो यदि आप नामना चाहते हैं, पैसा चाहते हैं, तो इसके लिए आपको माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना होगा। और इसका एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इस उपाय के करने से आप जो चाहते थे वो चीज़ आपको मिलने लग जाएगी। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिन्हें बताते हैं। और यदि आप भी इन्हीं तरह के ज्ञान में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बताता हूँ वो उपाय कि जिसको करने से माता लक्ष्मी आप पर अति शीघ्र प्रसन्न होंगी और आपको इच्छित फल का वरदान प्रदान करेंगी। तो आपको करना क्या है कि रात्रि के आपको इस उपाय को रात्रि के दूसरे पहर में करना है। जब चंद्र उदय हो जाता है, सूर्यास्त हो जाता है, उसके बाद रात्रि का जो पहला पहर आता है इसे आपको छोड़ देना है और दूसरे पहर में आपको इस उपाय को करना है और 12 बजे के पहले पहले तक इस उपाय को आपको कर ही लेना है। तो आपको करना क्या है कि जब आप सोने के लिए जा रहे हैं उसके पहले आप खाना वाना खा लेते हैं, उसके बाद में आप क्या करें कि स्नान करने के बाद में पीले वस्त्र धारण करें, पूर्वाभिमुख होकर के बैठे, यानी पूर्व की तरफ मुख करके बैठ जाएं। और मैं जो मंत्र बता रहा हूँ इस मंत्र की आपको एक माला करनी है, 108 दफे बोलना है। ओम त्रिपुर सुंदरी मम गृहे आगच्छ आगच्छ। बहुत ही प्रेम पूर्वक बोलना है। त्रिपुर सुंदरी आपको माता लक्ष्मी का ध्यान करना है। तस्वीर हो बहुत सुंदर सी उसकी स्थापना कर लें, अपने सामने रख लें। यदि स्थापना नहीं कर पाते हैं तो सिर्फ तस्वीर अपने सामने रख लें, घी का एक दिया जला दें, धूप बत्ती कर दें और मंत्र बोलें ओम त्रिपुर सुंदरी मम गृह आगच्छ आगच्छ। इस मंत्र की आपको एक माला करनी है, 108 दफे बोलना है। किसी भी मीठी चीज़ का आप प्रसाद चढ़ा दें। आपको पहले दिन ये करना है। इसके बाद नित्य जब भी आप सोने के लिए जा रहे हैं तो आप क्या करें, नित्य 11 दफे, 21 दफे, 51 दफे, जब तक भी आप चाहें इस मंत्र को बोलें। जब भी आप अपनी दुकान है, नौकरी है, जहाँ कहीं भी जाते हैं इसको बोलें, इस मंत्र को आप बोलें। 11 दफ़े कम से कम बोलें या 21 दफ़े, लेकिन प्रेम पूर्वक बोलें, जैसे आप वास्तव में माता लक्ष्मी को अपने घर में बुलाना चाहते हैं, इस तरह से आप उनको बोलें कि वो आपके घर में आकर के वास करें। इस तरह से आप इस मंत्र का जाप करें, आप देखेंगे कुछ ही दिनों में रातों रात आपकी किस्मत पलट जाएगी। आप जो काम कर रहे हैं उसको करते रहें, शिद्दत से करते रहें, उसी काम में आपको देखना आपकी मेहनत का भरपूर फल मिलने लग जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।